लो भैया, एक और फर्जीवाड़े में पकड़ी गई सीमा हैदर। सीमा हैदर ने फिर से एक फर्जीवाड़ा किया है, एक और फर्जीवाड़े में पकड़ी गई है। फिर से इस पर बहुत सारी धाराएं लग चुकी है और चार सौ बीसी का मुकदमा फिर से इस पर दायर होने वाला है। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये इसके गुलाम हैदर के वकील कह रहे हैं जो इस केस पे अपनी भूमिका निभा रहे हैं। फिलहाल सीमा हैदर ने फिर एक झूठ बोला है, एक और झूठ में वो पकड़ी गई है बहुत बड़ी साजिश के तहत। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, महिला लगातार भारत को, भारत के लोगों को आहत करती जा रही है, झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ बोलती जा रही है और हर बार सफाई देने के एवज में लोगों को गालियां देती आ रही है। इस बार एक और बड़ी फर, फर्जीवाड़ा इसका सामने आ रहा है। वो फर्जीवाड़ा ये है कि momin Malik सर का अपडेट आया था एक चैनल पर, कोई पत्रकार भाई उनका इंटरव्यू लेते हुए आए हैं, उसमें momin Malik सर ने कहा है कि इसका जो पासपोर्ट वीजा है उसमें इसने झूठ बोला है, क्योंकि जो इसका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट उनको मिल चुका है, उस बर्थ सर्टिफिकेट में सीमा हैदर की एज उन्नीस सौ अट्ठानबे और अब जो इसका जो आ, आ, इसका पासपोर्ट वीजा है उसमें दो हज़ार दो की डेट ऑफ बर्थ है, जबकि डेट ऑफ बर्थ किसी की भी अलग अलग चेंज नहीं हो सकती। अगर इसका date of birth passport visa में दो हज़ार दो है, इसका मतलब ये महिला गलत तरीके से फर्जी डॉक्यूमेंट्स बना के, फर्जी वीजा बनाकर भारत के अंदर एंट्री की है। इसके द्वारा इस, इसके एवज में इसको फिर से इस पे चार सौ बीस का मुकदमा दर्ज होगा, फिर से इस पे धाराएं लगेंगी। बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट किया था क्या इस पे धाराएं ही लगती जाएंगी, ये अरेस्ट नहीं होगी, इस पे पुलिस का कोई शिकंजा नहीं कसेगा। तो मैं आपको बता दूं, कानूनी प्रक्रिया में थोड़ा लेट लपेटी लगती है, क्योंकि हमारा कानून बहुत बड़ा संवेदनशील के साथ बड़ा स्ट्रिक्ट भी है, ये अपना सोच समझ कर निर्णय लेता है। तो यहाँ पे थोड़ी सी ढिलाई हो सकती है, थोड़ी देरी हो सकती है, लेकिन जब डिसीजन आता तो ठोस आता है। थोड़ा सा धैर्य रखिए, क्योंकि momin Malik सर ने जिस तरीके से ये खिचड़ी की तरह मिक्स था ना ये चीजें, लोग जिस तरीके से इसको बरकरार रहे थे, केस को उलझाने की कोशिश कर रहे थे, इसको समेटने का जो काम momin Malik सर ने किया वो बड़ा ही सराहनीय है। और जिस तरीके से वो इस पर काम कर रहे हैं, आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। momin Malik सर इसको बहुत आसानी से सुलझा के इस मैटर के अंत तक पहुंच चुके हैं, सारी चीजें सिमट चुकी है। अब जरूरत है कि इस पर फैसला आने की। बहुत जल्दी भारत आ रहा है गुलाम हैदर, और momin Malik सर ने बोला है दस जून से पहले पहले गुलाम हैदर भारत आ जाएगा। उसके वीजे की प्रोसेस पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अगर भारत सरकार उसे वीजे की अनुमति देता है उसे तो तुरंत गुलाम हैदर दस दस जून से पहले भारत आ जाएगा। अगर भारत सरकार किसी कारण से, क्योंकि इलेक्शन चार जून को इसका रिजल्ट आना है और थोड़ा मीडिया वगैरह सब बिजी है, तो इस वजह से अगर सरकार के चेंज होने तक या सरकार बदलने तक निर्णय नहीं आता है तो दोबारा इस पर प्रक्रिया रखी जाएगी कि कोर्ट से समय लिया जाएगा कि हम इस डेट पर गुलाम हैदर को नहीं बुला पाए, इसलिए थोड़ा सा समय दिया जाए। कोर्ट इस पर अपना समय दे भी देगा, क्योंकि कोर्ट किसी भी फैसले में टाइम दे देता अगर कोई वकील मांगता है। तो फिलहाल सीमा हैदर ने जो कांड किया और वो लगातार कर रही है, सोशल मीडिया पे जिस तरीके से इसने बखेड़ा खड़ा कर दिया, तो बहुत जल्द इसका सोशल मीडिया अकाउंट भी बंद हो जाएगा, उस पर भी कार्रवाई हो चुकी है। लगातार जो है महिला भारत और भारत के लोगों की भावनाओं को आहत पहुंचा रही है, पाकिस्तान के खिलाफ बोल रही है और कई चीजें हमारे देश के जो वरिष्ठ वकील हैं momin Malik सर, उन पर जो इसने फंडिंग का आरोप लगाया, तमाम चीजें आरोप लगाई हैं, इस तरीके इसने इसने आतंकवाद का आरोप लगाया है, उन सब पर मुकदमा हो चुका है और उन सब पर लीगल कार्रवाई हो चुके हैं। बहुत जल्दी सीमा हैदर को अपनी औकात पता चल जाएगी कि भारत में घुसकर और भारत के लोगों को आंख दिखाने का अंजाम क्या हो सकता है। बहरहाल जब ये अपने देश की नहीं हुई, जिस देश से आई, जिस मुल्क से आई, जहाँ इसने जन्म लिया, जहाँ का इसने नमक खाया, जहाँ का इसने पानी पिया, जब ये उस मुल्क की नहीं हुई, अपने उस बाप की नहीं हुई जिस बाप ने इसको जन्म दिया, बड़ा किया, पैदा किया, इसकी सारी ख्वाहिशें पूरी करी, उस बाप के मौत के समय ये महिला इंडिया को आ रही थी। तो सोचिए कि महिला की मेंटेलिटी क्या होगी, इस महिला की मानसिक स्थिति का क्या कहा जाए। फिलहाल ये औरत किसी की भी नहीं हो सकती। इसकी गलतफहमी है कि भारत में रहना, भारत की चीजों को, मैं देख रही थी इसका आज वीडियो, इसने मेरा मुल्क मेरा देश कुछ इस तरीके से भारत को बोला, तो भगौड़ी ये तेरा मुल्क तेरा देश नहीं है, तू अब भूल जा हुआ, क्योंकि तेरा जेल हो सकता है, वो भी तू इस तरीके से रहेगी जेल में, तु, तुझे पल पल महसूस होगा आज़ादी क्या होती है। तू आज़ादी यहाँ आज़ाद जिंदगी जीने आई थी, पाकिस्तान से अपने पति को धोखा दे के आई थी, तो दुनिया की हर वो औरत तेरे लिए, तू हर उस औरत के लिए एग्जाम्पल बनेगी जो धोखा देती है, जो गद्दारी करती है, जो अपने परिवार को तोड़कर आ जाती है। तो हर उस महिला के लिए तू एक उदाहरण होगी कि अगर इस तरीके से धोखाधड़ी किया जाए अपने ही परिवार के साथ, अपने मुल्क के साथ, तो उसका सजा क्या होता है। फिलहाल मैं इसका एक लाइव देख रही थी कल परसों में, ये बोल रही थी मैं किसी किन्हीं लोगों को नहीं देखती, कोई भी मेरा फोटो लगा देता, कोई भी मेरे ऊपर बोल देता, तो इसका लप्पू बोल रहा था हमारा फोटो लगाने से लोगों के घर चल रहे, तुझे तेरी औकात दिखाएंगे कि हम भारतीय किस लेवल पे बात करते हैं, हम भारतीय कितने सक्षम हैं तुझे भगाने में और अपने पैरों पे खड़े होने में। तू झूठ की दुकान, बेइज्जती, गंदगी लेकर भारत में आई, गंदगी की दुकान खोल के बैठी, हर वो चीज कर रही है तू जिससे भारतीय आहत हो रहा है, और तुझे बहुत जल्दी तेरे कर्मों का फल ऊपर वाले से पहले हमारा कानून देगा, ऊपर वाला तो देगा ही देगा। उन चार बच्चों को टारगेट करके जो तू लाई है, उन चार बच्चों का जो तूने किया है ना, तू एक अच्छी माँ कभी भी नहीं हो सकती। हमारे देश में ऐसी गंदी औरत को कभी भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जिस तरीके से momin Malik सर ने शिकंजे में से फंसा लिया है और ये पूरी तरीके से नप चुकी है, इसकी हवाइयाँ उड़ चुकी है, इसे पता है भारत की धम, धरती पर पैर रखना, पैर रखकर खड़े रहना कितना मुश्किल होता है। कहती ना भारत बड़ा अच्छा देश है, भारत महान देश है। हमें पता है भारत महान देश है और हम इंडियन हैं, अच्छी तरीके से जानते हैं भारत बहुत ही महान देश है। तुझे यहाँ आके हमें बताने की जरूरत नहीं है भारत कैसा देश है, हम भारतीय डिसाइड करेंगे हमारा भारत हमारे लिए क्या है। ये कहती है ना कि मैं एक महिला हूँ, हमारा भारत हमारा सनातन हमें बख्श देगा। नो, बिल्कुल भी नहीं। भारत हमारे गद्दारों को कभी भी नहीं बख्शता है, हमारे देशद्रोहियों को कभी भी नहीं बख्शता है। और सबसे बड़ा जो देशद्रोही है लप्पू है, उसको उसके कर्मों का फल बहुत जल्दी मिलेगा। बेटा तू चिल्लाता है ना लाइव में, तेरी जुबान आ गई ना बाहर कि भाई मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मेरे नाम से लोग। तुझ जैसा नीच इंसान दुनिया में नहीं है जिसने अपने बाप को भी घर से निकलवा दिया। तू कुटाई लगाता है इसकी रोज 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 नशे में पीटता है इसे ये रोज, क्योंकि नए नए लोगों से संपर्क में रहती है, इसको नए नए दोस्त चाहिए, डेली का खाना पीना चाहिए, इसे पीना भी हो जो आम औरत नहीं पीती वो चीज इसे चाहिए, बोल नहीं सकती सोशल मीडिया पे। तो तेरी गंदगी की दुकान तुम दोनों की, लप्पू सबसे बड़ा जिम्मेदार है। तू बोलता है ना सोशल मीडिया पे कि लोग मेरे को, मैं तो ऐसे लोगों को देखता भी नहीं। तेरी जरूरत नहीं है देखने की, तुझे तेरी औकात याद दिलाएंगे। याद रखना इस चीज को, क्योंकि हम इंडियंस हैं, भारतीय हैं और अपने देश अपने मुल्क से बेहद प्यार करते हैं और अपने देश में ऐसी गंदगी की दुकान को हम कैसे उखेड़ के फेंकते हैं तुझे पता भी नहीं चलेगा। हमें भरोसा फिलहाल अपने कानून पे कि कानून बहुत अच्छा डिसीजन लेगा और कोई भी काम हम कानून अपने मुल्क के खिलाफ नहीं करना चाहते, क्योंकि हमें अपने देश के कानून प्रणाली पर बहुत अच्छे से भरोसा है। तुम जैसे गंदे लोगों को लात मार के भारत से नहीं फेंका ना तब कहना। और हमें भरोसा है momin Malik सर पर, जिस तरीके से काम कर रहे हैं, सर सल्यूट है आपको, मैं दिल से thank you कहती हूँ आपको। आपके जैसे इंसान अगर हमारी भारत की धरती पे है ना तो सच में एक न एक दिन यहाँ राम राज्य जो जरूर स्थापित होगा। बहुत जल्दी ये क्राइम नाम की चीज है जो इस तरीके की गंदगी है, जब तक momin Malik सर है तो बहुत जल्दी ये सब चीज खत्म होगा। एक विदेशी इनलीगल घुसपैठी आ जाती, सबसे पहले शर्म की बात यह है कि आप जैसे हमारे देश के लोग ऐसे लोगों को यहाँ पैर जमाने की इजाजत देते हो। अगर आप होते ना देश के सच्चे देशभक्त तो ऐसी औरत को उसी दिन लात मार के फेंक देते, इसकी नजर में पड़ती। इतने दिनों तक, एक साल से ऊपर हो गया इसमें ये महिला यहाँ पैर जमाए रखी, क्योंकि आप जैसे लोग गद्दार लोगों ने इस महिला को सपोर्ट किया था। लेकिन ये मत भूलो, अगर गद्दार है ना तो हमारे सच्चे देशभक्त भी हैं जो अपने देश के लिए हर डिसीजन में, हर फैसले में साथ रहते हैं।
आप पे शर्म आती मुझे कि आप किस गटर से निकल के भारत की जमीन पर आ गए। कितनी गंदी लेवल की महिला जो अपने चार बच्चों को लेकर यहाँ पे मुद्दा बनाकर यहाँ पे अपने लिए, अपना अय्याशियों के लिए उन बच्चों का इस्तेमाल कर रही है। शर्म आती है ऐसी औरत पे, डूब मरना चाहिए तेरी जैसी महिला को, तुझे माँ कहलाने का अधिकार नहीं है। गुलाम हैदर का घर, प्रॉपर्टी सब बेचने के बाद तू यहाँ पे दिखाती है कि लप्पू के प्यार में आई, मेरे प्यार को कोई समझता नहीं, थू है तेरे प्यार को। तेरी जैसी औरतें प्यार में ऐसे घर छोड़कर बच्चों की जिंदगी को तबाह करने पे तुल जाए ना, तुम जैसी औरतों को वहीं पे डूब मरना चाहिए। सोशल मीडिया में आके गलत तरीके से मैसेज देती हूँ समाज को, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम तो औरत कहलाने के काबिल भी नहीं हो। और जो औरतें तुम्हें सपोर्ट करती है ना, वो किसी भी जन्म में औरत हो ही नहीं सकती। बहुत तकलीफ होती है दोस्तों ऐसी औरत को देख के कि हमारे भारत की जमीन पर ये गंदगी की दुकान आके बैठ गई। लगातार बोलेंगे तुम्हारी औकात है तो रोक लेना, क्योंकि हम वो वो देशभक्त है अपने देश के हित के लिए। लगातार बोलेंगे गुलाम हैदर के साथ गलत हुआ, चाहे किसी भी मुल्क का है, किसी भी धर्म का है, हमें फर्क नहीं पड़ता। फर्क ये पड़ता कि एक इंसानियत को तुम तार तार करके भारत में घुसी हो और भारत तुम्हें कभी भी माफ नहीं करेगा। और दोस्तों वीडियो लंबा हो जाता है, इसलिए वीडियो को एंड करते हुए मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड छोटी सी समाज सेविका हूँ। अपने वीडियो के माध्यम से मैं इसे समाज में अच्छी प्रेरणा देने की कोशिश करती हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया तो लाइक शेयर कमेंट करें। नेक्स्ट टाइम मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, तहे दिल से धन्यवाद।